पिथमपूर अध्योगिक शेत्र सेक्टर 3 में स्थीत जेके इंडरस्ट्री शराप कमपनी में श्रमिकों के साथ मार्पिट का मामला सामने आया है मार्पिट का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है पिकप वाहन में कुछ लोग तोड़ फोड़ करते दिखाई दे रहे हैं रास्ते में रोक कर ठेकेदार के आदमे पिकप वाहन पर लाठी डंडे लोहे की राड से पिकप वाहन पर हमला कर देते हैं वहीं इस घटना में दो आरोप्यों को भी गिरफ्तार किया है बताया जाता है कि शराब कमपनी में ठेकेदार लोकल होने के कारण आए दिन रंग बाजी करता है एवं मजदूरों से डरा धंका कर काम करवाता है पूर्वों में भी इस तरह की कई बार शिकायतें भी हो चुकी है वहीं जैस संगठन इस मामले को लेकर एक बड़ा अंदुल करने की तैयारी में है पिधंपूर से संजै सौनगरा की रिपोर्ट सर एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था मारपीट का उसके बाद वीडियो की जाच पर किस तरह की क्या कारवाई की गई सर चुकी वीडियो वायरल हुआ है उसके पूरों ही हमने कारवाई कर जेके कंपनी में दो ठेकेदारों के बीच में कुछ मामुली विवाद हुआ था उसको लेकर बाहर जब एक व्यक्ति के साथ जो मजदूर आयते वह अपनी गाड़ी से जा रहे थे तो अन्य व्यक्ति के साथ ही वहाँ पर पहुँचे और उनने गाड़ी में तोट फोरी द किया और उसमें वीडियो के आदार पे हमने एक की पहचान किये चेतन जाट जो सुलावड़ दाओ का रहने वाला है जो गाड़ी में तोट फोर करते हुए दिख रहा है जिस पर से उसको हमने राउंड अप करके उसकी अरेस्टिंग किये वह अन्य धारा एक्टोसिटी की प्रतिवंदात्मक करवाई भी करेंगे वह अन्य लोगों की भी पहचान की जा रही है जो अपराध के आदार पर उनके आश्रे के आदार पर आगे वेदानिक करवाई करेंगे आरूपी चेतन जार्ट है सर उसके उपर पूरू में भी किसी तरह का प्रक्रण है अप्राधिक रिकॉर्ड है उसका पूरू में भी एक प्रक्रण उसका है इसी प्रकार का चारदू 27 का प्रक्रण है जिसमें बसों में तोड़ फोड़ के संबन में जानकरी हमको प्राप्ट हुई है जी आपका नाम और को दोता है अभी पार्टी दार टी आई पी तो हुआ है आप देख रहे हैं हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना पुले